जैसा कि आपको थंबनेल देखकर पता चल ही गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट। ठीक है, आप एक आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट तभी लेते हैं जब आपको एक आधार का एग्जाम देना पड़ता है। उस एग्जाम को आप पास आउट करते हैं तब आपको आधार सर्टिफिकेट या आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट या आधार ऑपरेटर सर्टिफिकेट मिलता है। लेकिन दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपका टेस्टिंग और यहाँ पे सर्टिफिकेशन सब कुछ होती है। अब आपको यहाँ पे एग्जाम के लिए कुछ क्वेश्चन भी होते हैं, जो क्वेश्चन आपको याद रहेगा तभी आप एग्जाम पास आउट करने वाले हैं। तो दोस्तों आज ये इस video में हम पूरी जानकारी देने वाले हैं कि अगर आप आधार सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं, आधार सुपरवाइजर की सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करेंगे और कैसे आप एग्जाम देंगे और एग्जाम में क्या-क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, वो सब कुछ जानकारी हम देने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरी तरह से ध्यान से देखिएगा और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट आप इसी वीडियो से आप आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट के लिए रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट के लिए एग्जाम भी दे सकते हैं और कौन सी कौन सी क्वेश्चन आएगी वो सभी आप यहीं पे जान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों करना क्या है कि आपको यहाँ पे गूगल पे आ जाना है। ठीक है, गूगल पे जब आप दोस्तों आएंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना होगा आधार एग्जाम। ठीक है, आधार एग्जाम जब आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट में ही ऑप्शन आ जाएगा how to apply UID exam. UID आपको पता होगा ये आधार की एग्जाम होती है। ठीक है, यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा welcome to Aadhaar testing and certification. ठीक है, मतलब आपको यहाँ पे टेस्ट होगी, आपका एग्जाम होगा, आपको सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड होगी। ठीक है, यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी सभी में एग्जाम दे सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही मतलब लैंग्वेज में एग्जाम देना है, आप दोनों लैंग्वेज में एग्जाम दे सकते हैं, हिंदी इंग्लिश और भी बहुत सारी लैंग्वेज इसमें रहते हैं। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों how to apply UID exam पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे। ठीक है, जब दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं तो यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है होम वाला। ठीक है, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आपको देखने को ऊपर मिल जाएगा welcome to आधार, ठीक है, और टेस्टिंग एंड सर्टिफिकेट। ठीक है, मतलब आपको आधार के पोर्टल पे स्वागत है और यहाँ पे टेस्टिंग एंड सर्टिफिकेट दोनों आपको यहाँ पे मिलती है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले यूजर आईडी और पासवर्ड बनाना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू यूजर का क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे upload XML file, XML file आपको कैसे मिलेगा, आधार का एक्सएमएल फाइल, तो आधार का एक्सएमएल फाइल आप गूगल पे सर्च करेंगे अपना Aadhaar XML, double A D H A R Aadhaar X M L. ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे देखेंगे तो आधार एक्सएमएल जिप फाइल यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आएगा how to generate offline Aadhaar XML. ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करना होगा। जब दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दे रहा है कि ऑफलाइन आप आधार एक्सएमएल फाइल के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आएंगे, यहाँ पे जैसे ही आप आते हैं तो यहाँ पे आधार एक्सएमएल फाइल का आपको ऑप्शन आता है। तो चलिए यहाँ पे हम कुछ नहीं करते, यहाँ पे बैक आ जाते हैं, ठीक है। बैक आने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको आधार एक्सएमएल फाइल के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा यूआईडी आइडेंटिफिकेशन ऑथराइजेशन और UID dot government dot in और अबाउट यहाँ पे क्लिक करेंगे। दोस्तों जब यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आधार के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं। यहाँ पे आधार एक्सएमएल फाइल का पूरा ऑप्शन मिलता है कि कैसे आपको आधार एक्सएमएल फाइल को डाउनलोड करनी है, ठीक है। जब यहाँ से आधार एक्सएमएल फाइल आप डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे कुछ नंबर भी दिया जाता है, शेयर नंबर, जो शेयर कोड आप वहाँ पे डालेंगे। चलिए देखिए एक्सएमएल फाइल के लिए डायरेक्ट हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक्सएमएल फाइल के लिए अप्लाई करेंगे। यहाँ पे आपको गेट कोड भी प्रोवाइड कर, करवाना होगा, उसके बाद आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका एक्सएमएल फाइल का ऑफलाइन है, ठीक है, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन पे, यहाँ पे शेयर कोड जो आपने दिया होगा वो शेयर कोड आप यहाँ पे डाल के एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका अपलोड हो जाता है और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा सबमिट का, तो सबमिट कर लेंगे, ठीक है। ये तो दोस्तों आपका हो गया अप्लाई का प्रोसेस। अब दोस्तों यहाँ पे अप्लाई आप क्या क्या करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे होम वाले ऑप्शन पे आना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे how to apply का एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करना है। जब दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे हिंदी, इंग्लिश और भी बहुत सारे लैंग्वेज में अप्लाई करने का सब कुछ जानकारी बताई गई है। तो यहाँ पे how to apply view यहाँ पे हम देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे हिंदी में है, यहाँ पे आपको दे रहा है कि अप्लाई करने का क्या-क्या प्रोसेस है, ये सभी प्रोसेस आपको यहाँ पे दिए गए हैं। कितने ऑप्शन में दिए गए हैं, तो ये दिया गया है 16 आपको यहाँ पे दिया गया है, कब से कब तक अप्लाई होगा, कैसे अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये सब कुछ जानकारी आपको यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। सर्टिफिकेट जो होगा वो आपका एक ऐसा सर्टिफिकेट होता है, यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट लिखा होता है, यहाँ पे आपका फोटो होता है, ये वाला जो होता है आपका फोटो होता है। उसके बाद आपका जो नाम है वो नाम होता है और your level मतलब आपका कितना मतलब एग्जाम में मार्क्स आए हैं वो सब कुछ यहाँ पे शो हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका सर्टिफिकेट नंबर होता है वो यहाँ पे आता है। आपने ग्रेजुएशन पास आउट किया है या ट्वेल्थ पास आउट किया है वो यहाँ पे दिखता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इंग्लिश हिंदी जो भी लैंग्वेज में आपने एग्जाम दिया होगा वो आपको यहाँ पे दिखेगा, ये कोड आपको यहाँ पे दिखेगा और रजिस्ट्रेशन नेम और रजिस्ट्रेशन कोड यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। ये सब कुछ आपका हो जाता है। अब आता है कि आपको एग्जाम देना कैसे है और उसके लिए क्वेश्चन कहाँ से आपको मिलेगा और कैसे मिलेगा, जिसको आप पढ़ के एग्जाम पास आउट कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको चले जाना है गूगल पे, ठीक है। गूगल पे जाने के बाद आपको सर्च करना है आधार क्वेश्चन आंसर पीडीएफ, ठीक है। यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे आ रहा है आधार का यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश में क्वेश्चन आंसर, ठीक है। यहाँ पे ये 510 क्वेश्चन है। इस 510 क्वेश्चन में आप यहाँ पे पढ़ेंगे, जैसे कि आप एक एग्जाम देते हैं, मैट्रिक इंटर का एग्जाम देते हैं, तो जैसे आप देखते होंगे वहां पे पास करने का पूरा प्रोसेस दिया जाता है, ठीक है, कि कैसे आप पास करेंगे, कितना पढ़ेंगे पास होंगे। तो यहाँ पे 510 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें एक सौ, पाँच सौ दस क्वेश्चन होते हैं, जिसमें 110 क्वेश्चन का आपको आंसर देना पड़ता है। तो इसी में से कोई भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आता है यूआईडी और आधार का परिचय, सबसे पहला यहाँ पे आता है क्वेश्चन। अब देखते हैं, दिया गया है कि आधार अधिनियम 2016 को पारित करके निम्नलिखित में से किसने यूआईडी की स्थापना की थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चार विकल्प रहेंगे, पहला रहेगा राज्य सरकार, दूसरा रहेगा भारत सरकार, तीसरा रहेगा रजिस्ट्रार और चौथा रहेगा नामांकन एजेंसी, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा नंबर दे रहा है, तो दूसरा नंबर आपका क्या है, तो दूसरा ऑप्शन आप यहाँ पे देखिए, दूसरा विकल्प, तो ये है आपका भारत सरकार, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दे रहा है कि यूआईडी इलेक्ट्रॉनिक और सुप्रो मंत्रालय के तहत वैद्यिक प्राधिकरण के रूप में कब स्थापित किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखा 28 जनवरी 2009, 29 जनवरी दो हजार, उनतीस सितंबर 2010, उसके बाद 12 सितंबर 2015, 12 जुलाई 2016। तो यहाँ पे चौथे नंबर का आंसर जो है वो सही है, ठीक है, 12 जुलाई 2016, ठीक है। तो ऐसे करके आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट प्रोवाइड हो जाती है, ठीक है। उसके बाद आपको अगर ट्रेनिंग आधार की लेनी होगी, जैसे कि आप आधार में काम कैसे करेंगे और ट्रेनिंग लेने के बाद आपको सर्टिफिकेट कैसे लेना है, तो इसके लिए भी आपको स्किल इंडिया के तरफ से एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाई जाती है, जो सर्टिफिकेट को भी आधार सर्टिफिकेट ही आप बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि हम सर्च में आते हैं, यहाँ पे आपको सर्च करना है स्किल इंडिया पोर्टल, ठीक है। स्किल इंडिया पोर्टल आपने सर्च किया और यहाँ पे आपको सर्च करना है यूआईडी, ठीक है। यहाँ पे सर्च करेंगे यूआईडी। जैसे ही दोस्तों सर्च करेंगे, यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन आपको स्किल इंडिया डिजिटल का आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा यूआईडी का, ठीक है। यहाँ पे देखिए यूआईडी का, और उसके बाद स्किल इंडिया डिजिटल पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि welcome to Aadhaar testing and training certificate portal, ठीक है। ये जो सर्टिफिकेट पोर्टल है, यहाँ पे ट्रेनिंग भी होगी, टेस्टिंग भी होगी, सर्टिफिकेशन भी होगी, गेट ट्रेंड और गेट सर्टिफिकेट, ठीक है। इसके मतलब हो गया कि आपको यहाँ पे ट्रेनिंग भी मिलेगा प्रॉपर और यहाँ पे सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करवाई जाएगी। ये दोनों के लिए है, अगर आप एक फ्रेशर है या रिफ्रेशर है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेशर और रिफ्रेशर दोनों दिया गया है। इसका मतलब क्या होता है, बहुत सारे मेरे भाई का ये क्वेश्चन होगा। फ्रेशर का मतलब कि अगर आपने आधार सेंटर अभी तक नहीं खोला है या खोल भी लिया है और आप नया आधार सेंटर चला रहे हैं तो ये आपका फ्रेशर में आता है। आप पहले से ही आधार सेंटर चला रहे होंगे तो आपका रिफ्रेशर होता है, मतलब दोनों को ये सर्टिफिकेट चाहिए ही चाहिए, ठीक है।
और उसके बाद यहाँ पे आता है रजिस्ट्रेशन वाला पोर्टल, ठीक है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे बहुत सारी जानकारी दी गई है कि आपको यहाँ पे ट्वेल्थ पास आउट होना जरूरी है। यहाँ पे दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, या आप तीन साल का डिप्लोमा किए हुए हैं टेंथ के बाद या ट्वेल्थ के बाद, ठीक है। या अगर आपने टेंथ पास आउट किया है तो आपके पास यहाँ पे I P P मतलब इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का आईडी होना चाहिए, आंगनबाड़ी आशा वर्कर आप होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे कुछ जानकारी आपको भरना होगा, जैसे कि यूआईडी रजिस्ट्रेशन, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, मतलब यहाँ पे और जो भी यूआईडी के कैंडिडेट है वो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको बेसिक डिटेल्स यहाँ पे देना होगा। बेसिक डिटेल्स में आपको यहाँ पे मिस्टर एंड मिसेज जो भी है ये सिलेक्ट करना होगा, पूरा नाम अपना देना होगा, पापा का पूरा नाम देना होगा, डेट ऑफ बर्थ देना होगा, जेंडर यहाँ पे देना होगा, कैटेगरी आपका जो भी है वो देना होगा। उसके बाद ईमेल आईडी आपको देना होगा, मोबाइल नंबर देके वेरीफाई करना होगा, ओटीपी आएगा, मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एजुकेशन यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आएंगे, आपने आईटीआई किया है, ट्वेल्थ पास आउट किया है, बीएससी किया है, वो सब कुछ यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे कि मैंने ट्वेल्थ पास आउट किया है तो ट्वेल्थ यहाँ पे क्लिक करेंगे। सिर्फ मैंने ट्वेल्थ किया है तो यहाँ पे, ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा किया है तो यहाँ पे, और ट्वेल्थ के बाद आईटीआई किया है तो यहाँ पे। तो चलिए मेरा मतलब ट्वेल्थ पास आउट ही है। और उसके बाद एजुकेशन डॉक्यूमेंट में आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं कोई भी अपना ट्वेल्थ का एक डॉक्यूमेंट, ग्रेजुएशन का एक डॉक्यूमेंट, जो भी आपने यहाँ पे क्वालिफिकेशन सेलेक्ट किया होगा वही क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे देना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपलोड पे क्लिक करेंगे, आपका अपलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस पूरा डालना होगा। एड्रेस में आप यहाँ पे पूरा अपना एड्रेस देंगे, पिन कोड देंगे। उसके बाद स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे इंडस्ट्री इंडिविजुअल केवाईसी वेरिफिकेशन दे रहा है, तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर देंगे और वेरीफाई कर लेंगे। जो भी आपका आधार नंबर होगा वो वेरीफाई हो जाता है। अब यहाँ पे लास्ट ऑप्शन जो आती है यहाँ पे वो आता है ऑथराइजेशन लेटर, ये आपको अपलोड करना होगा। ये अपलोड करने का यहाँ पे प्रोसेस है, पाँच एमबी से कम का होना चाहिए। अब दोस्तों ऑथराइजेशन लेटर आपको कहाँ से मिलेगा, ठीक है, और ऑथराइजेशन लेटर आप कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे आपको यहाँ पे उसको भरना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा डाउनलोड टेम्पलेट, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑथराइजेशन लेटर फॉर्मेट, ये जो फॉर्मेट है ऑथराइजेशन लेटर है। यहाँ पे दोस्तों डेट दिया गया है, डेट मंथ और ईयर आपको यहाँ पे दे देना है जिस डेट में आप ये फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद लेटर नंबर आपको दे देना है, एक दो तीन चार जो भी आपका लेटर नंबर है वो दे सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी खाली छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको अपना नाम देना होगा, आपको अपने पापा का नाम देना होगा या मम्मी का नाम देना होगा या अपने हस्बैंड का नाम देना होगा, और यहाँ पे आपको आधार नंबर देना पड़ेगा, ठीक है।
उसके बाद जो भी आपने शॉप खोला है, जैसे कि आपने सीएससी खोला है, आधार सेंटर खोला है, जो भी आपने खोला है वो चीज़ें आप यहाँ पे मतलब डाल सकते हैं, दुकान का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कोड आता है, वो कोड आप दे देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अंदर स्थित आर ओ नेम है, जिस जैसे कि आप CSC ID अगर आपने लिया है तो सीएससी के जो मैनेजर है, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है, वहाँ पे उनसे आपको बात करना होगा सीएससी के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से, और वो यहाँ पे उनका नाम आएगा, आपका यहाँ पे फोटो आएगा, क्रॉस सिग्नेचर आएगा, और यहाँ पे आपके अपने दुकान का मोहर, और आपको कोड भी डालना होगा स्टाम्प के साथ जो सीएससी मैनेजर जो है वो वेरीफाई करेंगे, ठीक है। तो ऐसे कर सकते हैं, या अगर आपने मतलब और भी कोई ये लिया होगा, कोई आईडी दूसरी होगी तो उसका भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यही बताता है, वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।